हेलो डियर स्टूडेंट्स, मैं बिलाल आप सभी का स्वागत करता हूं अपने YouTube channel study with Bilal sir में। और इस वीडियो में हम क्लास ट्वेल्थ के इतिहास के Most Important Question Answer करने वाले हैं। और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का पार्ट वन है और इस पार्ट में हम वन टू सिक्स चैप्टर यानी पार्ट वन से पार्ट छः तक के सभी महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर करेंगे, जो आगामी परीक्षा के लिए काफ़ी ही महत्वपूर्ण होंगे दोस्तों। चाहे वो आपका प्री बोर्ड हो चाहे बोर्ड हो, सभी के लिए समान रूप से उपयोगी है और अधिकतर प्रश्न आपको इन्हीं प्रश्नों में से देखने को मिल जाएंगे। तो वीडियो में बने रहिए, वीडियो को स्किप ना करें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें और वीडियो को लाइक कर दें दोस्तों इसी बात पर। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं आज के पहले प्रश्न से। विशाल स्नानागार किस हड़प्पा स्थल के दुर्ग पर मिला है? तो विशाल स्नानागार दोस्तों मिला है कहाँ से? वो है मोहनजोदड़ो से। जी हाँ, मोहनजोदड़ो। हड़प्पा वासियों के लिए कौन सा स्थान तांबे का स्रोत था? तो हड़प्पा वासियों के लिए खेतड़ी राजस्थान से, राजस्थान में वहीं से तांबा प्राप्त किया जाता था। ठीक है दोस्तों, इसके अलावा आपसे अगर यहाँ से प्रश्न पूछेगा तो आपसे कालीबंगा कहाँ पर है राजस्थान में, लोथल कहाँ है गुजरात में, ठीक है दोस्तों, बनावली कहाँ है हरियाणा में, ठीक है, इसी प्रकार धौलावीरा कहाँ है गुजरात में। तो ये क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा दोस्तों। ये यानी इस चैप्टर से इन्हीं में से प्रश्न पूछने की पूरी पूरी संभावना है, तो आप कर लेना। ठीक है, मेरे से जो भी प्रश्न छूट जाएंगे उन प्रश्नों को मैं नेक्स्ट पार्ट में जरूर लेकर आऊँगा दोस्तों। हड़प्पा लिपि में चिन्हों की संख्या लगभग कितनी थी? तो हड़प्पा लिपि में चिन्हों की संख्या दोस्तों तीन सौ पचहत्तर से चार सौ तक थी। दोस्तों वीडियो कुछ लंबी हो सकती है तो वीडियो को स्किप ना करें, क्योंकि ये काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाले, क्योंकि मैं छोटे से वीडियो में पार्ट छः तक के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं बता सकता आपको, क्योंकि उसमें आंसर ही बताना है, आपको समझाना भी है। तो इसीलिए कह रहा हूँ वीडियो लंबी हो सकती है, वीडियो में बने रहिए, स्किप ना करें। चलिए अगला प्रश्न, हड़प्पा सभ्यता के बाटों के ऊपरी मानदंड किस प्रणाली का अनुसरण करते थे? तो हड़प्पा सभ्यता अगर बाटों के मानदंड की बात करें तो वह दशमलव प्रणाली पर आधारित है दोस्तों। प्रश्न नंबर पाँच है, हड़प्पा सभ्यता की और सिंधु घाटी सभ्यता की मोहरें किस पदार्थ से बनी थी? हड़प्पा सभ्यता को सिंधु घाटी सभ्यता भी कहते हैं और इसे कांसे की सभ्यता, कांस्य युगीन सभ्यता भी के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि वहाँ पर सबसे पहले कांसे का प्रयोग किया गया था। ओके, चलिए, या ये सिक्के बने हुए थे दोस्तों, मोहरें सेलखड़ी नामक पत्थर से बनी होती थी। नेक्स्ट प्रश्न है, हड़प्पा संस्कृति के दो केंद्रों का नाम बताएं जहां शंख से वस्तुएं बनाई जाती थी। तो वो दो सांस्कृतिक केंद्र दोस्तों वो हैं नागेश्वर तथा बालाकोट। प्रश्न नंबर छः है, हड़प्पा सभ्यता का सबसे पहला खोजा गया स्थल कौन सा था? तो वह है दोस्तों हड़प्पा, और इसी के नाम पर हड़प्पा सभ्यता का नाम हड़प्पा पड़ा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों है, हड़प्पा सभ्यता की नगर योजना की प्रमुख विशेषताएं बताएं। तो दोस्तों ये यहाँ से क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये, और यहाँ से क्वेश्चन प्रबल रूप से बनने की संभावना है, आठ नंबर या छः नंबर में पूछा जा सकता है। नगर नियोजन प्रणाली आपको पूरी तरह से कर लेनी है।
हड़प्पा वासियों के धार्मिक विश्वास की जानकारी हमें कहाँ से प्राप्त होती है? तो सिक्कों से प्राप्त होती है, ये आपको पूरा करना चार नंबर में पूछा जा सकता है। हड़प्पा सभ्यता के साधनों की मुख्य विशेषता क्या थी? समाधानों की, साधनों नहीं तो यह दोस्तों क्या है? सावधानों, यानी हड़प्पा सभ्यता में सबों को किस प्रकार दफनाया जाता था, यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाएगा दोस्तों। अगला है मोहनजोदड़ो का निचला शहर दुर्ग से किस प्रकार भिन्न था? ठीक है, भिन्न था, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछने की पूरी संभावना है। हड़प्पा लिपि को रहस्यमय लिपि क्यों कहा गया है और इस लिपि की मुख्य विशेषता बताइए। तो दोस्तों पार्ट एक से ये यानी इस प्रश्नों से बाहर पार्ट एक से क्वेश्चन नहीं पूछाएंगे। ठीक है दोस्तों, इस चैप्टर से अगर हम बात करें दोस्तों तो एक प्रश्न ये भी पूछा जा सकता है कि हड़प्पा बस्तियों में प्रयोग में लाई गई ईंटों की कोई एक विशेषता बताओ। यहाँ ईंटों की विशेषता भी पूछा जा सकता है इस चैप्टर से। अगर हड़प्पा सभ्यता की ईंटों की बात करें तो इन ईंटों की जो लंबाई होती थी वो इनकी ऊंचाई, जी हाँ, इनकी ऊंचाई, ऊंचाई की चार गुना, कितनी गुना? ऊंचाई की चार गुनी तथा चौड़ाई ऊंचाई की दो गुनी होती। कितनी चौड़ाई कितनी होती है दोस्तों? तो चौड़ाई जो होती थी वो ऊंचाई की दो गुनी होती थी। हाँ, तो यहाँ से भी इसमें भी क्वेश्चन ऐड कर लें आप, यहाँ से प्रश्न पूछा जा सकता है। और इसी तरह अगर क्वेश्चन पूछ सकता है कि मोहनजोदड़ो के दुर्ग पर मिली, दुर्ग पर मिली दो महत्वपूर्ण संरचनाओं का नाम बताओ। तो मोहनजोदड़ो के दुर्ग पर मिली जो महत्वपूर्ण संरचना है दोस्तों, पहला था माल गोदाम और दूसरा है विशाल स्नानागार। ठीक है, इसके अलावा दोस्तों प्रश्न पूछा जा सकता है कि जॉन मार्शल कौन थे? तो जॉन मार्शल पुरातात्विक सर्वेक्षण के डायरेक्टर जनरल, जनरल थे। इसी तरह I am wheeler कौन था? I am wheeler भी क्या थे? भारतीय पुरातात्विक सर्वेक्षण के गवर्नर जनरल था। ठीक है, कनिंघम से भी प्रश्न पूछा जा सकता है कि कनिंघम कौन थे? तो कनिंघम भारतीय पुरातात्विक सर्वेक्षण के पहले डायरेक्टर जनरल थे। कौन थे? पहले डायरेक्टर जनरल थे कनिंघम। तो कनिंघम, जॉन मार्शल और आई ई एम व्हीलर, यहाँ से भी प्रश्न पूछा जा सकता है। नगर नियोजन, ठीक है। चैप्टर नंबर टू, राजा किसान और नगर। तो राजा किसान और नगर से दोस्तों ये सोलह महाजनपदों का क्वेश्चन है, यहाँ से हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन बनेगा बनेगा। महाजनपदों के विशेष अभिलक्षणों का वर्णन कीजिए। जी हाँ, महाजनपदों के विशेष अभिलक्षणों का वर्णन कीजिए, यहाँ से क्वेश्चन बनने की पूरी की पूरी संभावना है। तो चलिए नेक्स्ट जो क्वेश्चन बन सकता है वो है क्या दोस्तों, मौर्य शासन यानी मौर्य प्रशासन के प्रमुख अभिलक्षणों की चर्चा कीजिए। अशोक के अभिलेख में कौन कौन से तत्व के प्रमाण मिलते हैं। प्रश्न नंबर अगला है कि मौर्य के प्रशासन व्यवस्था की मुख्य विशेषताएं बताइए। नेक्स्ट है अनुदान अभिलेख को परिभाषित कीजिए। जी हाँ, अनुदान अभिलेख से क्वेश्चन बना है और बनने की पूरी संभावना है, तो अनुदान अभिलेख आपको कर लेना दोस्तों, यहाँ से पूरी पूरी संभावना क्वेश्चन बनती है। ठीक है, तो इन अभिलेखों में क्या, क्या है दोस्तों, इन अभिलेखों में धार्मिक संस्थाओं को द्वारा दिए गए जमीनों का उल्लेख मिलता है या दो दान और दक्षिणा दी जाती थी धार्मिक समुदायों द्वारा। ठीक है, इसी तरह पियदस्सी किसे कहा गया? तो पियदस्सी दोस्तों अशोक को कहा गया। अशोक को एक और नाम से पुकारा गया था, वो था दोस्तों यवन प्रिय या देवन प्रिय के नाम से भी इसे जाना जाता है। इस तरह पूछ सकता है कि सबसे प्राचीन अभिलेख किस शासक के हैं? तो सबसे प्राचीन अभिलेख दोस्तों मौर्य शासक अशोक के हैं। ठीक है, अगला है, ब्राह्मी और खरोष्ठी लिपि लिपियों का सर्वप्रथम अर्थ किसने निकाला? वो है जेम्स प्रिंसेप। सबसे प्राचीन अभिलेख किस भाषा में मिले? तो सबसे प्राचीन अभिलेख प्राकृत भाषा में मिले हैं। मगध की प्रारंभिक राजधानी कौन सी थी? मगध की प्रारंभिक राजधानी राजगृह। मौर्य साम्राज्य की राजधानी क्या थी? पाटलिपुत्र। धम्म का संदेश किसने दिया? तो धम्म का संदेश अशोक ने दिया। किसने दिया दोस्तों? अशोक सम्राट अशोक, महान अशोक, जिसे देवानुप्रिय कहा गया है। भारत का सबसे प्रसिद्ध विधि ग्रंथ कौन सा है? तो वो है मनुस्मृति, भारत का सबसे प्राचीन ग्रंथ। इसी तरह तमिलकम से क्या अभिप्राय है? तमिलकम से अभिप्राय उपमहाद्वीप के दक्कन तथा उससे दक्षिण के क्षेत्र से तो तमिलकम कहा गया है। जी हाँ दोस्तों, तमिलकम से प्रश्न पूछा जा सकता है। तमिलकम, जी हाँ, तमिलकम क्या है? तो उपमहाद्वीप के दक्कन तथा उससे दक्षिण के क्षेत्र को तमिलकम कहा गया है। इसी तरह प्रश्न पूछा जा सकता है दोस्तों, भारतीय इतिहास की अवधि निर्धारित करने में सिक्के किस प्रकार महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं? तो भारतीय इतिहास की अवधि निर्धारित करने में सिक्के किस प्रकार भूमिका निभाते हैं? तो सिक्के पर दी गई संबंधित राजा से जुड़ी तिथियां होती है दोस्तों, और इसे इतिहास की अवधि निर्धारित करने में सहायता मिलती है। जेम्स प्रिंसेप ने अशोक कालीन ब्राह्मी लिपि का अर्थ कब निकाला? तो अठारह सौ अड़तीस ईस्वी में निकाला। अशोक ने धम्म के संदेश का प्रचार करने के लिए किस अधिकारी को नियुक्त किया? उसका नाम क्या था? वह है धम्म महामात्र। प्रसिद्धि क्या है दोस्तों? प्रसिद्धि क्या होती है? अगला है, ये है राजा की प्रशंसा में लिखे गए लेख को क्या कहा गया है? प्रसिद्धियां कहा गया है। और मौर्य साम्राज्य की अगर प्रसिद्धि की बात करें, गुप्त साम्राज्य, गुप्त शासक समुद्रगुप्त के बारे में हरिसेन द्वारा रचित प्रयाग प्रसिद्ध काफ़ी महत्वपूर्ण है। इसी तरह मनुस्मृति पूछा जा सकता है, तो मनुस्मृति आरंभिक काल यानी आरंभिक भारत का सबसे प्रसिद्ध विधि ग्रंथ ही माना गया है। अगर जेम्स प्रिंसेप से क्वेश्चन पूछ सकता है तो क्या पूछेगा कि जेम्स प्रिंसेप कौन था? तो ये ईस्ट इंडिया कंपनी का एक अधिकारी था और ब्राह्मी लिपि को पढ़ने में सहायता की थी इसने। इसी तरह क्वेश्चन पूछ सकता है दोस्तों, मगध इतना शक्तिशाली क्यों था और मगध कौन सा महाजनपद सबसे शक्तिशाली बनकर उभरा? तो मगध सबसे शक्तिशाली महाजनपद बनकर उभरा। तो कितने महाजनपद है दोस्तों? सोलह महाजनपद। और इन महाजनपदों के बारे में अगर जानकारी में कहाँ से मिलती पूछ सकता है, तो वो दोस्तों ये जैन जैन और बौद्ध धर्म के अभिलेखों ग्रंथों से भी सोलह महाजनपदों के बारे में जानकारी प्राप्त होती है। ठीक है, इसी तरह अगर बात करें चाणक्य के अर्थशास्त्र से भी इन सोलह महाजनपदों की जानकारी प्राप्त होती है। ठीक, चलिए आहत सिक्के छठी शताब्दी किसने जारी किए? तो आहत सिक्के छठी शताब्दी ईसा पूर्व में के या, या ईसा पूर्व के राजाओं ने जारी किए। ये सिक्के चांदी तथा तांबे के बने होते। सोने के सिक्के की अगर बात करें तो सोने के सिक्के सबसे पहले किसने जारी किए थे? तो कुषाण शासकों ने सोने के सिक्के जारी किए थे।
अगला है, छठी शताब्दी ईसा पूर्व को प्राय आरंभिक इतिहास में एक मोड़ बिंदु क्यों माना जाता है, स्पष्ट कीजिए। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों। नेक्स्ट है, मौर्यकालीन इतिहास की रचना करने वाले किन्हीं चार स्रोतों को स्पष्ट कीजिए अथवा इतिहासकारों ने मौर्य सम्राट के इतिहास के पुनर्रचना के लिए किन प्रकार के स्रोतों का उपयोग किया है। यहाँ से क्वेश्चन पूरी तरह बनने की संभावना है, ठीक है। चलिए, अशोक के किन्हीं चार शिलालेखों के नाम बताइए। तो अशोक के चार शिलालेख है दोस्तों। पहला सिद्धपुर मैसूर, मास्की हैदराबाद, ठीक है, ब्रह्मगिरी मैसूर, सासाराम बिहार। ये चार शिलालेख बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। अभिलेख किसे कहते हैं? अभिलेख दोस्तों पत्थर या धातु या मिट्टी के बर्तन जैसे कठोर सतह पर खोद कर या गाड़ कर लिखे जाते थे, उन्हें अभिलेख आ गया। संगम का क्या अर्थ है? संगम ग्रंथ तमिल भाषा में का ग्रंथ है और ये एक प्रकार की कविताएं हैं जिनमें हमें पता चलता है कि तमिल तमिलकम क्षेत्र में सरदारों ने अपने स्रोतों का संकलन और वितरण किस प्रकार किया है, ठीक है दोस्तों। चलिए दोस्तों, एक लाइक और शेयर बनता है, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें और वीडियो पूरे देखें, अंत तक देखें। इसके अलावा अगला प्रश्न है दोस्तों, अग्रहार का क्या अर्थ है? अग्रहार ब्राह्मणों को दान में दिए भूभाग को कहते थे और ब्राह्मणों से भूमि कर अथवा अन्य किसी प्रकार कर नहीं लिए जाते थे। अगला है, छठी शताब्दी ईसा पूर्व से छठी शताब्दी ईस्वी तक भारत में सिक्कों की विशेषताओं का वर्णन कीजिए। जी हाँ, यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है सिक्कों की, यानी अगर हम बात करें तो दोस्तों भारत में सर्वप्रथम चांदी और तांबे के आहत सिक्के प्रसिद्ध है। सबसे पहले कौन से क्या है? तो आहत प्राचीन सिक्कों को क्या कहते हैं? आहत सिक्के। और ये किसके हुआ करते थे? तांबे और चांदी के हुआ करते थे। और इन सिक्कों पर प्रतीकों को आहत करके बनाया जाता, यानी इन्हें तो मिट्टी से या किसी पर ठोक कर बनाया जाता था। इसमें शासकों के चित्र और नाम वाले सिक्के सबसे पहले किसने जारी किए? तो पूछा जा सकता है शासकों के चित्र और नाम वाले सिक्के सबसे पहले दोस्तों किसने जारी किए थे? तो वो जारी किए गए थे हिंद यूनानी शासक। किसे दोस्तों? हिंद और यूनानी शासकों ने सबसे पहले चित्रों वाले सिक्के जारी किए थे, ठीक है, हिंद यूनानी शासकों ने। सोने के सिक्के की अगर बात करें तो सबसे पहले ये प्रथम शताब्दी ईसा पूर्व में आए और इनके आकार और वजन अगर हम बात करें तो ईरान के पार्थियन शासकों तथा रोमन सम्राटों के सिक्कों के समान थे। चलिए, सबसे पहले शुद्ध सोने के सिक्के जारी किए थे कुषाण शासकों ने और सोने के सब, सबसे भव्य सिक्के गुप्त राजाओं ने जारी किए थे। चलिए अगला प्रश्न, यानी अगले पार्ट से। दोस्तों वीडियो में बने रहिए, वीडियो भले ही थोड़ी लंबी है, आप वीडियो को स्किप ना करें क्योंकि इन प्रश्नों को करने के बाद आपको और कोई प्रश्न करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप 15 से 20 मिनट में 40 से 50 नंबर प्राप्त कर सकते हैं क्योंकि नेक्स्ट वीडियो में जो हम वीडियो लाएंगे वो भी 40 के नंबर, तो यानी आप 80 नंबर अच्छे से ला सकते हैं। 80 में से कम से कम 75 नंबर आपके आ जाएंगे यदि आपने वीडियो को पूरा देखा और सही प्रकार से देखा तो। चलिए, बंधुत्व, जाति तथा वर्ग, चैप्टर नंबर थर्ड। स्पष्ट कीजिए कि विशिष्ट परिवारों में पितृवांशिकता क्यों अनिवार्य रही होगी। ये काफ़ी महत्वपूर्ण दोस्तों, पितृवांशिकता से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अगला है, क्या यह तो पितृवांशिकता क्यों महत्वपूर्ण रही होगी, यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है, पूछा जा सकता है। पितृवांशिकता दोस्तों वंश परंपरा चलाने के लिए, है ना, उत्तराधिकारी संबंधी झगड़ों से बचने के लिए भी जरूरी रही होगी। क्या यह संभव है कि महाभारत का एक ही, जी हाँ, क्या यह संभव है कि महाभारत का एक ही रचयिता था या अथवा महाभारत की मूल कथा के रचयिता कौन थे, यहाँ से भी प्रश्न पूछा जा सकता है। तो दोस्तों क्योंकि महाभारत के एक ही रचयिता ने संभव नहीं है, कई भी कई लेखक महाभारत के हुए हैं। अगर हम साहित्यिक परंपरा की बात करें तो श्री श्री देवव्यास इसके रचनाकार माने जाते हैं, ठीक है। चलिए, और नेक्स्ट है महाभारत के युद्ध में कौन विजयी हुए, तो वह हैं पांडव महाभारत के युद्ध में विजयी हुए थे होते हैं। प्राचीन काल में अधिकतर राजवंश किस प्रणाली का अनुसरण करते थे, तो प्राचीन काल में राजवंश अधिकतर जिस प्रणाली का अनुसरण करते थे वो क्या है, पितृवांशिकता। गोत्र का आधार क्या था, किसी वैदिक ऋषि के नाम पर गोत्र का नाम रखा जाता था दोस्तों। शास्त्रों के अनुसार केवल किस जाति के लोग ही राजा हो सकते थे, तो शास्त्रों के अनुसार जो राजा हो सकते थे वो केवल क्षत्रिय होते थे। और शास्त्रों में ही चार वर्णों का उल्लेख सबसे पहली बार किया गया है, किसमें, ऋग्वेद में। जी हाँ, किसमें किया गया है, ऋग्वेद में ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्रों के बारे में किया गया है। कुल और जाति में क्या अंतर है, कुल शब्द का प्रयोग परिवार के लिए और प्रजाति यानी जाति का संबंध दोस्तों सगे संबंधियों के लिए किया जाता था। ब्राह्मण किन लोगों को चांडाल कहते थे, समाज में उनका क्या स्थान था, तो ब्राह्मण शवों को जलाने वाले को चांडाल कहते थे तथा जो मृत पशुओं को छूने वाले उन्हें चांडाल कहा जाता। समाज में उनका स्थान सबसे निचला माना जाता था। साहित्यिक परंपरा के अनुसार महाभारत का लेखक किसे माना जाता है, तो महाभारत का लेखक साहित्यिक परंपरा के अनुसार जिसे माना जाता है वो दोस्तों क्या है, महर्षि व्यास। यह महर्षि व्यास को साहित्यिक परंपरा के अनुसार महाभारत का लेखक माना जाता है। इसी प्रकार से दोस्तों अगला प्रश्न है महाभारत क्या है, इसका समालोचनात्मक संस्करण कैसे तैयार हुआ, Most Important Question है दोस्तों ये। अगला प्रश्न है महाभारत काल में स्त्रियों तथा पुरुषों के संदर्भ में संपत्ति का अधिकार का वर्णन कीजिए। चांडाल किसे कहा जाता था और उनके क्या उद्देश्य थे, क्या थे वो, क्या करते थे, क्या उद्देश्य थे, यहाँ से भी प्रश्न पूछा जा सकता है। या प्रश्न ये भी पूछ सकता है एक नंबर से दोस्तों, महाभारत में श्लोकों की संख्या लगभग कितनी थी, तो एक लाख से अधिक महाभारत में श्लोकों की संख्या थी। दोस्तों वीडियो को नोट कर लीजिए। और मृच्छकटिका नामक नाटक का लेखक कौन है, तो वह है शूद्रक। जी कौन है, शूद्रक। यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा गया, पूछा जाता है वो कौन है, शूद्रक, ठीक है। मृच्छकटिका नामक जो है नाटक का लेखक कौन है, शूद्रक। जी हाँ, शूद्रक लेखक है। क्या केवल राजा क्षत्रिय होते थे, यहाँ से प्रश्न पूछा जा सकता है। महाभारत बंधुता, विवाह तथा पितृवांशिकता की कहानी है, इस कथन की परख कीजिए। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पार्ट नंबर चार, सांची के स्तूप के संरक्षण में भोपाल की बेगमों की भूमिका की चर्चा कीजिए। बहुत ही महत्वपूर्ण दोस्तों, Most Important Question है, छः नंबर से आठ नंबर पूछा जा सकता है। स्तूप की ओर कैसे बनाए जाते थे अथवा वर्णन कीजिए कि स्तूप का निर्माण किस प्रकार किया गया था। सांची के स्तूप के संरक्षण में किसका महत्वपूर्ण योगदान रहा, वो है शाहजहां बेगम।
सांची का स्तूप किस धर्म का महत्वपूर्ण केंद्र था? वह है बौद्ध धर्म का। जैन धर्म के चौबीस महान शिक्षक क्या कहलाते हैं? तो चौबीस महान जैन धर्म के शिक्षकों को क्या कहा गया दोस्त? तीर्थंकर। जैन धर्म कुल टोटल चौबीस तीर्थंकर हुए थे। प्रथम तीर्थंकर की बात करें तो वो कौन है? ऋषभ देव। जी हाँ, प्रथम तीर्थंकर जो है वो है ऋषभ देव। इसी तरह तेईसवें तीर्थंकर कौन है दोस्तों? तेईसवें हैं वह हैं पार्श्वनाथ। तेईसवें तीर्थंकर पार्श्वनाथ हैं। और चौबीसवें अगर हम बात करें तो चौबीसवें हैं महावीर स्वामी। जी हाँ, कौन है? महावीर स्वामी चौबीसवें तीर्थंकर। और चौबीसवें तीर्थंकर महावीर स्वामी के शासनकाल में ही जैन धर्म का प्रसार और प्रसार अधिकतर हुआ। ठीक है, चलिए, बौद्ध क्या कहलाते थे? तो बौद्ध भिक्षु कहलाते थे। बौद्ध धर्म की पहली भिक्षुनी कौन थी? तो वो है महाप्रजापति गौतमी। महात्मा बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश कहाँ दिया? सारनाथ में दिया। इसे ही कहा क्या क्या कहा गया? धर्म चक्र परिवर्तन कहा गया है। महात्मा बुद्ध और बुद्ध का निर्माण कहाँ हुआ दोस्तों? यानी मृत्यु कहाँ हुई? कुशीनगर में से। इसी महात्मा बुद्ध के निर्माण को क्या कहा गया है? महापरिनि महापरिनिर्वाण कहा गया है। ठीक है, स्तूप का क्या अर्थ है? तो स्तूप का अर्थ होता है टीला। चलिए नेक्स्ट है, स्तूप को पत्थर में गढ़ी कथाएं क्यों कहा जाता है? क्योंकि बौद्धिक स्तूपों के पत्थरों पर उनके चित्रों में बौद्ध धर्म से जुड़ी अनेक कथाओं को चित्रित किया गया है। अगला है, पूर्व वैदिक परंपरा की जानकारी हमें किस ग्रंथ से मिलती है? तो वह है दोस्तों ऋग्वेद से पूर्व वैदिक परंपरा की जानकारी हमें मिलती है। किससे मिलती है दोस्तों? ऋग्वेद से मिलती है। इसी तरह दोस्तों क्वेश्चन पूछ सकता है कि पितृवांशिकता तथा मातृवांशिकता में क्या अंतर है? तो पितृवांशिकता में वंश परंपरा पिता से, जबकि मातृवांशिकता में वंश परंपरा माता से जुड़ी होती थी। गांधारी कौन थे? तो गांधारी कौरवों की गांधारी कौरवों की माँ थी। इसके अलावा जो प्रश्न बन सकता है दोस्तों, महाभारत की मूल कथा का संबंध किससे है? तो महाभारत की मूल कथा का संबंध कौरवों तथा पांडवों के बीच युद्ध से है। ठीक है, अंतर्विवाह तथा बहिर्विवाह में अंतर बताइए। अंतर्विवाह और अंतर्विवाह में वैवाहिक संबंध दोस्तों समूह के भीतर ही होते थे, जबकि जो बहिर्विवाह होता था वो गोत्र से बाहर विवाह संबंध स्थापित करने से की जाती थी। इसे उसे हम क्या कहते हैं? बहिर्विवाह। धर्मसूत्र तथा धर्मशास्त्र क्या थे? अगर हम समाज के लिए विस्तृत आचार संहिता यानी धर्मसूत्र और धर्मशास्त्र के नाम से जाना जाता। महात्मा बुद्ध का जन्म कपिलवस्तु के निकट कहाँ हुआ दोस्तों? लुम्बिनी में हुआ था। महात्मा बुद्ध अथवा बौद्ध धर्म की शिक्षाओं का संक्षिप्त वर्णन कीजिए। ठीक है, और बुद्ध के दर्शन की पुनर्रचना किस प्रकार की है? बौद्ध त्रिपिटक के बारे में उल्लेख कीजिए। तो बौद्ध के धार्मिक ग्रंथों से प्रश्न पूछा जाता है, त्रिपिटक कौन? तीन पिटक, सूत्र पिटक, अभिधम्म पिटक और ठीक है, यहाँ से प्रश्न बनने की पूरी पूरी संभावना है दोस्तों। ठीक है, अगला प्रश्न दोस्तों, स्तूपों की खोज किस प्रकार हुई? सांची के स्तूप संरक्षित रहे परंतु अमरावती के स्तूप संरक्षित नहीं रहे, ऐसा क्यों स्पष्ट कीजिए। अगला प्रश्न दोस्तों, चैत्य क्या थे? तो शवदाह के पश्चात बुद्ध यानी बौद्धों के शरीर के कुछ अवशेष टीलों पर सुरक्षित रख दिए जाते थे और अंतिम संस्कार से जुड़े इन टीलों को क्या कहा गया दोस्तों? चैत्य कहा जाता था। महायान और हीनयान में अंतर स्पष्ट कीजिए। यहाँ से प्रश्न बनने की पूरी पूरी संभावना है दोस्तों महायान और हीनयान से, ठीक है। बौद्ध संघ क्या था, इसकी मुख्य विशेषता बताए तो बौद्ध संघ से प्रश्न पूछ सकता है और बौद्ध संघ की विशेषताएं, इसी पर धम्म की विशेषताएं पूछ सकता, धम्म क्या है और धम्म किसके द्वारा शुरू किया गया, यहाँ से भी प्रश्न पूछा जा सकता है। Chapter 6 यानी भक्ति सूफी परंपरा, ठीक है। अगला अगला चैप्टर दोस्तों, निर्गुण भक्ति परंपरा में किसकी उपासना की जाती थी? निर्गुण भक्ति परंपरा में निराकार ईश्वर की उपासना की जाती थी। इसके अलावा जो प्रश्न दोस्तों है, नलियरा दिव्य प्रबंधन नामक काव्य के संकलन किससे संबंधित है? वो है अलवार संतों से संबंधित है। वीर शैव आंदोलन के नेतृत्व किसने किया? तो वो है बसवन्ना। विष्णु तथा विष्णु भक्त, विष्णु तथा शिव भक्त क्या कहलाते थे? तो विष्णु भक्त दोस्तों नयनार और शिव भक्त अलवार कहलाते थे। खानका का संबंध सूफीवास यानी सूफी संतों से है। ख्वाजा मैनुद्दीन चिश्ती की दरगाह कहाँ पर स्थित है? अजमेर में स्थित है। आदि ग्रंथ साहिब का संकलन किसने किया? तो वो गुरु अर्जुन देव जी ने किया। खालसा पंथ की नींव किसने डाली? खालसा पंथ की नींव डाली थी श्री गुरु गोविंद सिंह जी ने, ठीक है। गुरु नानक देव जी ने किस भक्ति रूप का प्रचार किया? तो निर्गुण भक्ति का प्रचार किया। सगुण तथा निर्गुण भक्ति मंत्र बताइए। किस सूफी संत को कबीर गरीब सॉरी गरीब नवाज कहा जाता है? तो ख्वाजा मैनुद्दीन चिश्ती को। निजामुद्दीन औलिया की दरगाह कहाँ पर है? तो वो है दिल्ली में। सूफी संप्रदाय तथा भक्ति संप्रदाय की विचारधारा में क्या समानताएं थी? तो सूफी संप्रदाय तथा भक्ति परंपरा में समानताएं थी दोस्तों, वो दोनों मानवतावाद में विश्वास करते थे, दोनों ही एक ईश्वरवाद में विश्वास करते थे। मनुष्य मात्र से प्रेम करना दोनों को उद्देश्य था और गुरु की महिमा और सहनशीलता ही दोनों का कर्तव्य माना गया। प्रश्न है, गुरु नानक देव जी की शिक्षाओं में की व्याख्या कीजिए, क्या वे कोई नया धर्म स्थापित करना चाहते थे? और अगला प्रश्न जो आज का लास्ट प्रश्न दोस्तों, कबीर जी की शिक्षाओं की व्याख्या कीजिए और उन्होंने अपनी कविताओं के माध्यम से परम तत्व का वर्णन यानी परम सत्य का वर्णन किया। तो ये रहे दोस्तों आज के इन पांच चैप्टरों के Most Important Question और इन्हीं प्रश्नों में से ही आपके परीक्षा में प्रश्न बनेंगे दोस्तों। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। और यदि इस वीडियो से आपको एक या दस पाँच नंबर का भी सहायता सहयोग मिल रहा है तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तब तक के लिए पढ़ते रहिए और अपना ख्याल रखिए। धन्यवाद। जय हिंद।